30,000 रिस्वत लेते हुए स्वास्त लिपिक हुआ गिर्फतार आप सभी का सबसे तेज ख़बर स्वास्ती चैनल में स्वागत थे चैनल को लाइक, सिर्म, सब्स्क्राइब करें साथी घंटी का बटन दबाना ना भूलें जिससे हर ख़बर आपको सबसे पहले मिलती थे ख़बर उत्तर त्रदेश के बहराई जनपस से है जहांपर नानपारा में देश साम एंटी करप्सन के टीम ने बरिष्ट स्वास्त लिपिक को दिसवत लेते रंगे हाथों के रफ्तार किया है नानपारा के अमवा हुसाइन पुर प्राथ में स्वास्त तकेंद पर तैनातर है स्वास्विभाग के रिटायर अरिकारी घंस्याम बर्मा ने जी पीफ निकालने के लिए आबेदन किया था पीडित का आरोफ है पंदा लाख जीप निकालने के एवज में बड़े बाबू निजाम एहमाद खान ने 30,000 रुपे की रिस्वत की मांगी थी रिस्वत मांगे जाने पर पर परिसाम बरिष्ट स्वास्त परवेच्छ घंस्याम बर्मा ने इसकी सिकायत एंटी करप्सन भी उदोसर की प्रीडित की सिकायत के बाद गोरफ पुर्व अग रिस्वत लेते रंगे हाथों एंटी करप्सन की टीम ने गिरफतार करने में सफलता प्राथ की 30,000 रुपे की रिस्वत मांगी जा रही थी अपने ही जीपीअप के पैसे निकालने को लेकर लगातार रिस्वत की मांग की जा रही थी आखिर कारप्रीडित ने इसकी सिकायत एंटी करप्सन टीम से की पैसा पंदरा लाग हमारे खाते में आ जाता लेकिन बाबू हमसे जो है उसका दो परसेंट मांग रहा था पंद्रा लाग का दो परसेंट एनी की 30,000 रुपय हम से मांग रहा था। अब आज हमको 15 दिन हो गया कागज हमने उसको दे दिया है। और 15 दिन से हमको बिना पैसे के साहब का सिग्निचर नहीं करा रहा था। उस कागज को आगे नहीं करा रहा था। आज जब हम पैसे की व्यवस्था करके और जब उसके पास आये तो जो है हमको देना पड़ा पैसा और उससे पहले जो है हम सिकायत कर चुके थे आज तो दिया और अब स्वार्ट यह उट्र लगाये थे इसने ले लिया और आज इसने ले लिया और आज और पातलिया रहे हम दिक्तार धार दर्लियों इसते अच्छा यह गिस्ता